केला अब लोगों की सेहत के साथ साथ देश की अर्थ विविस्ता की सेहत भी सुधारेगा भारत अब केला बेचकर 8300 करोड रुपे से जादा की कमाई की तैयारी में है सरकार ने इसके लिए प्लैन भी तैयार कर लिया है अगले 5 साल में केले का एक्सपोर्ट तेजी से बढ़ने वाला है सरकार की कोशिश है कि अगले 5 साल में देश से केले का एक्सपोर्ट बढ़कर एक अरब डॉलर तक पहुँच जाए इसके लिए पिछले दिनों समुद्र रास्ते से केलो की एक खेप नीदरलेंड भेजी गई इस दोरान केले की क्वालिटी खराब न हो इसकी पूरी कोशिश भी की गई इसमें सफलता भी मिली है अभी तक फलो का जादतर एक्सपोर्ट हवाई मार्क से होता है लेकिन फलो के पकने की टाइमिंग अलग-अलग होने से इनका जादा नियात नहीं हो पाता था अब समुद्री मार्क से ताजे फलो और सबजियां भेजे जाने के लिए समुद्री प्रोटोकॉल विक्सित किया जा रहा है जिसमें फलो को वेग्यानिक तरीके से उगाने से लेकर पकाने तक का प्रोटोकॉल शामिल है इस मकसद से उध्योग एव वाडिजेम अंत्राले ने एक सफल प्रोजेक्ट पर काम भी किया है अब आने वाले दिनों में भारत दूसरे देशों में केलो और दूसरे फलो के नियात के संभावना तलाशेगा इसे देश में फल उत्पादकों के लिए लाब कमाने के मौके होंगे भारत दुनिया का सबसे बड़ा केला उत्पादक देश है ग्लोबल प्रोडक्शन में उसकी 26 दसम लव 45 प्रतिशत की हिस्सेदारी भी है लेकिन एक्सपोर्ट में भारत का हिस्सा केवल एक फिसीदी है ऐसे में अब भारत की कोशिश के बाद केला देश की अर्थ विविस्ता को नई तागत देने का काम भी करेगा देश और दुनिया की सभी तमाम खबरों के लिए आप बने रहें टीवी नाइन भारत वर्ष के साथ